शराब घोटाला मामले के किंगपिन Arvind Kejriwal की पार्टी के साथ गठबंधन, Kanhaiya Kumar और उदित राज को चुनावी टिकट देना कांग्रेस को काफी भारी पड़ता जा रहा है। कांग्रेस के कई नेता और कार्यकर्ता तो पहले से ही असहज महसूस कर रहे थे, लेकिन अब पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष Arvinder Singh Lovely ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। लवली ने कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष Mallikarjun Kharge को इस्तीफा सौंपा, जिसमें अपनी नाराजगी दर्ज की और एक तरह से Kanhaiya Kumar को Arvind Kejriwal का चमचा कह डाला। दिल्ली में अभी चुनाव होने हैं, ऐसे में मतदान से पहले लवली द्वारा अध्यक्ष पद छोड़ना पार्टी के लिए कतई शुभ संकेत नहीं माना जा सकता। लोकसभा चुनाव के लिए अभी तक दो चरणों के लिए मतदान हो चुका है। सभी पार्टियां तीसरे चरण की वोटिंग से पहले अब प्रचार में जुटी हुई हैं। दूसरी तरफ कांग्रेस ऐसे समय में भी अंदरूनी कलह से जूझ रही है। दिल्ली कांग्रेस अध्यक्ष पद से अरविंदर लवली द्वारा इस्तीफा देने से राजनीति अचानक गर्मा गई है। लवली ने सीधे तौर पर आम आदमी पार्टी के साथ चुनावी गठजोड़ करने की मुखालफत की। उन्होंने लिखा कि कांग्रेस की दिल्ली इकाई उस पार्टी के साथ गठजोड़ करने की पूरी तरह से मुखालफत कर रही है, जिसका गठन ही कांग्रेस पर भ्रष्टाचार के झूठे आरोप, मनगढ़ंत आरोप लगाने के उद्देश्य से हुआ। चुनावी समय में दिग्गज नेता पार्टी अध्यक्ष का पद छोड़ना कांग्रेस के लिए बड़ा झटका है। Mallikarjun Kharge को लिखे पत्र में लवली ने लिखा कि दिल्ली कांग्रेस इकाई उस पार्टी के साथ गठबंधन के खिलाफ थी जो कांग्रेस के खिलाफ झूठे, मनगढ़ंत और दुर्भावनापूर्ण भ्रष्टाचार का एकमात्र आधार बनाकर Arvind Kejriwal के साथ अस्तित्व में आई। अरविंदर लवली के इस्तीफे में लिखा है कि वो कई कारणों से खुद को अपंग महसूस करते हैं और दिल्ली पार्टी इकाई के अध्यक्ष के रूप में बने रहने में अपने आप को असमर्थ समझते हैं। पत्र में उन्होंने लिखा कि इकतीस अगस्त 2023 को मुझे दिल्ली कांग्रेस का अध्यक्ष नियुक्त किया गया, जिसके लिए मैं पार्टी का आभार व्यक्त करता हूं। मैंने पिछले सात आठ महीनों में दिल्ली में पार्टी को फिर से स्थापित करने का भरपूर प्रयास किया ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि पार्टी फिर से उसी स्थिति में पहुंच गए जैसे कभी हुआ करती थी। लवली ने आगे लिखा कि 2023 अगस्त में जब मुझे कार्यभार सौंपा गया था तब पार्टी इकाई किस स्थिति में थी सब जानते हैं। तब से मैंने कई पार्टी को पुनर्जीवित करने और अपने स्थानीय कार्यकर्ताओं को फिर से सक्रिय करने के लिए कड़ी मेहनत की। मैंने सैकड़ों स्थानीय पार्टी कार्यकर्ताओं और स्थानीय नेताओं को फिर से पार्टी में शामिल किया जो या तो पार्टी छोड़ चुके थे या निष्क्रिय हो चुके थे, जबकि कई साल से पार्टी ने शहर में कोई बड़ा कार्यक्रम, रैली नहीं की थी। मैंने ये भी सुनिश्चित किया कि रैली के और कार्यक्रमों के जरिए शहर की सभी सात संसदीय सीटें कवर हो जाएं, क्योंकि आम चुनावों के लिए बहुत कम समय बचा था। प्रदेश अध्यक्ष के पद से इस्तीफा देने के कारण बताते हुए Arvinder Singh Lovely ने लिखा कि दिल्ली कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं द्वारा लिए गए सभी सर्वसम्मत निर्णयों प्रदेश प्रभारी दीपक बाबरिया ने एक तरफा वीटो कर दिया। बाबरिया ने मुझे संगठन में कोई वरिष्ठ नियुक्ति करने की अनुमति नहीं दी। मीडिया के रूप में एक अनुभवी नेता की नियुक्ति के लिए मेरे अनुरोध को सिरे से खारिज कर दिया गया। इसके अलावा Kanhaiya Kumar का जिक्र करते हुए Arvinder Singh Lovely ने लिखा कि उत्तर पूर्वी दिल्ली से उम्मीदवार Kanhaiya Kumar पार्टी लाइन और मान्यताओं का खंडन करते हुए दिल्ली के सीएम की झूठी प्रशंसा कर रहे हैं और मीडिया में बयान दे रहे हैं। उन्होंने दिल्ली के नागरिकों की पीड़ा को न देखते हुए स्वास्थ्य, शिक्षा, सड़क और बिजली क्षेत्र में किए गए कथित कार्यों को लेकर आपके झूठे प्रचार का समर्थन किया।
Bureau report, news of India.